आप ये सोच लें, एक तरीके से मैंने पंद्रह दिन पहले ही science का पेपर लीक कर दिया था। अब जिन स्टूडेंट्स ने वीडियो देखी होगी उनको समझ में आ गया होगा। सारे के सारे क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बता दिए थे। हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं उत्तराखंड बोर्ड Class 10 वालों का 2025 का science का पेपर, जो कि आपका 24 फरवरी को था, यानी कि आज था। और इस पेपर का पैटर्न सेम जो मैंने आपको sample paper वाली वीडियो में बताया था, इस पेपर का पैटर्न वही था हमारा। जिन स्टूडेंट्स ने sample paper वाली वीडियो देखी होगी उनको पता होगा। और ये जो आपका आज वाला science का पेपर है, इसमें ज़्यादातर आपके पुराने क्वेश्चन ही पूछे गए थे, कोई नए क्वेश्चन ज़्यादातर नहीं पूछे गए थे। यानी कि ये जो आपका पेपर आया था इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाले थे। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तैयार कर गए होगे तो आपका पेपर बढ़िया गया होगा। और साथ ही जो स्टूडेंट्स मेरी science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो मैंने दो वीडियो अपलोड कर रखी थी, पार्ट वन और पार्ट टू, अगर आप इन दोनों वीडियो को देख करके गए होगे तो आपका पेपर बहुत बढ़िया गया होगा। क्यों गया होगा वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। ये पेपर था आपका 80 नंबर का, 80 में से 70 नंबर का जो मैंने आपको पार्ट वन और पार्ट टू में बताया था उसमें से ही आया था। बस दो से तीन क्वेश्चन आपके अलग थे, बाकी सारे के सारे क्वेश्चन जो मैंने बताए थे वही आए हैं। जैसे कि आपके सामने कमेंट आ भी चुके होंगे, जो स्टूडेंट मेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो से पढ़ करके गए थे उन स्टूडेंट्स ने कमेंट कर कर बताया है कि ज़्यादातर क्वेश्चन जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो अपलोड करी थी उसमें से ही आए थे। अगर आपने भी मेरी science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो का पार्ट वन और पार्ट टू वाली वीडियो देखी होगी तो आप भी ज़रूर कमेंट कर कर बताना कि आपका पेपर कैसा गया और कौन सा क्वेश्चन आपका छूट गया और आपके कितने नंबर आ सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर स्टूडेंट के बढ़िया नंबर ही आएंगे और पेपर भी आसान ही आया था, लेकिन ये पेपर उन्हीं स्टूडेंट के लिए आसान होगा जो मेरी वीडियोस को देख करके गए थे। और जो स्टूडेंट्स मेरी वीडियोस को देख कर नहीं गए होंगे और अब इस वीडियो को देख रहे होंगे तो वो स्टूडेंट्स बहुत पछता रहे होंगे कि हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो क्यों नहीं देखी थी। क्योंकि जब मैं लाइव भी आया था तो बहुत से स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर आपको कैसे पता कि यही क्वेश्चन आएंगे। उस टाइम आप सभी स्टूडेंट को मुझ पर यकीन नहीं था, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 80 में से 70 नंबर का पेपर मेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो में से ही आ गया है। तो आप सभी स्टूडेंट्स कमेंट कर कर ज़रूर बताना कि ये जो आपका आज का science का पेपर था या इजी आया था, हार्ड आया था, या आपका पेपर कैसा गया, कितने नंबर आपके आ सकते हैं, या कौन-कौन से क्वेश्चन आप छोड़कर आ चुके हैं। तो पेपर को दिखाने से पहले, और अगर आप इसी तरीके से और भी पेपर्स की एनालिसिस वीडियो देखना चाहते हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी सब्जेक्ट के पेपर की एनालिसिस वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। अब हम देखते हैं इस पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चन मेरे बताए हुए आए थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह हमारा 2025 का विज्ञान का पेपर है। यह हमारा तीन घंटे का था और 80 नंबर का था। इसमें जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसमें हमें आठ बहुविकल्पीय क्वेश्चन दे रखे होते हैं, तो आठ में से सात बहुविकल्पीय क्वेश्चन मेरे बताए हुए आए हैं। आप चाहे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो को जाकर देख लेना, या जिन स्टूडेंट्स ने मेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो देखी है वो कमेंट कर कर बता देना। यहाँ से हमारे पहले क्वेश्चन के बहुविकल्पीय क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। पहला क्वेश्चन मैंने बताया था वही क्वेश्चन आया है, दूसरा क्वेश्चन मैंने बताया था वही क्वेश्चन आया है, तीसरा क्वेश्चन मैंने बताया था वही क्वेश्चन आया है। और इस पेपर की सोल्यूशन वीडियो भी बहुत जल्दी आ जाएगी, उसकी टेंशन आप ना लेना। और मैंने आपको जो बायो में डायग्राम बताए थे वही डायग्राम आपके आए हुए हैं। अब देखते हैं हम इसमें आगे और क्वेश्चंस को। ऐसे ही इसका अगला बहुविकल्पीय क्वेश्चन है, ये भी मैंने आपको बताया था आएगा, वही आ चुका है, सेम टू सेम वही रखे हुए हैं क्वेश्चन। ऐसे ही अगला क्वेश्चन सेम टू सेम ये भी हमारा वही क्वेश्चन आया है। अब जो इसका अगला क्वेश्चन है, जो हमारा अगला बहुविकल्पीय क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बस हमारा बाहर से आया है, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो में बताए थे उससे ये बाहर आया हुआ है। इसके अलावा जितने भी बहुविकल्पीय क्वेश्चन थे वो सारे के सारे मैंने आपको पहले ही बता दिए थे। आप ये सोच लें एक तरीके से मैंने पंद्रह दिन पहले ही science का पेपर लीक कर दिया था। अब जिन स्टूडेंट्स ने वीडियो देखी होगी उनको समझ में आ गया होगा, सारे के सारे क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बता दिए थे। ऐसे ये दोनों अगले क्वेश्चन है, ये भी मैंने आपको बता दिए थे। टोटल सेम टू सेम वही क्वेश्चन हमारे यहाँ पर छपे हुए आए हैं। अब यहाँ से हमारे निश्चित उत्तर वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। अब मैं यहाँ पर बता देता हूँ मेरे बताए हुए क्वेश्चन यहाँ पर कितने कितने आए हैं। दूसरा, चौथा, पांचवा, छठा। बस ये जो हमारा तीसरा वाला क्वेश्चन है ये मेरे बताया हुआ नहीं आया था, बाकी ये सारे क्वेश्चन मेरे बताए हुए आए हैं। तो मेरे हिसाब से तो जिन स्टूडेंट्स ने मेरी वीडियो से पढ़ा होगा उनका पेपर बहुत बढ़िया गया होगा और उनके अच्छे खासे नंबर आने वाले हैं। ऐसे ही इसका सातवां क्वेश्चन है, ये भी हमारा सेम वही क्वेश्चन आया था। अब देखते हैं हम इसमें आगे और क्वेश्चंस को।
इसमें क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, तीनों ही क्वेश्चंस मैंने आपको पंद्रह दिन पहले बता दिए थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो में, वही क्वेश्चन छपे हुए हैं। और ये जो इसमें आठ वाला क्वेश्चन है ये मैंने आपको इसमें नहीं बताया था। ऐसे ही मैंने आपको बार बार वीडियो में बताया था कि इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना वाले जितने मैं यहाँ पर आपको डायग्राम दिखा रहा हूँ इनको आप बना लेना, सेम टू सेम दोनों के दोनों जो मैंने बताए थे वही आए हैं। अगर जिन स्टूडेंट्स ने उस समय ध्यान दिया होगा उनके मजे आ गए होंगे। ऐसे ही ये तेरहवा क्वेश्चन भी बताया था, एक लिंगी उभयलिंगी पुष्प वाला, वही क्वेश्चन हमारा आ चुका है। और ये जो आपका चौदहवा क्वेश्चन है, मानव में बच्चे का लिंग का निर्धारण कैसे होता है, बताया था कि यही आएगा इस साल क्वेश्चन, यही आएगा, बार बार बोला था दस बार, और ये हमारा आ भी चुका है। और दूरदृष्टि दोष वाला भी यहाँ पर आया है, और ये भी मैंने आपको बताया था कि दोनों ही टॉपिक हमारे मोस्ट इंपोर्टेंट हैं, लेकिन इस साल के लिए दूरदृष्टि दोष के चांसेस हैं और वही हमारा आ भी चुका है। ऐसे ही इसका सोलहवां क्वेश्चन, और इसमें हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं, का और खा, दोनों क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, ये हमारा इसके उपयोग में था। ऐसे ही सत्रहवें में भी हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं, दोनों ही क्वेश्चन मैंने आपको बता रखे थे कि हैलोजनीकरण, और इसका एक क्वेश्चन हमें आगे दे रखा है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। और इसका दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास उदासीनीकरण अभिक्रिया वाला, सेम टू सेम हमारे सारे वही क्वेश्चन है। वो तो छोड़ो, इन क्वेश्चन के अथवा में जो मैं क्वेश्चन दे रखे हैं वो क्वेश्चन भी मेरे बताए हुए आए हुए हैं। बस ये जो मैं खा वाला क्वेश्चन दे रखा है ये मैंने शायद बता नहीं रखा था। जब मैं आपको बायो के important questions बता रहा था उसमें मैंने आपको कितनी बार बोला कि न्यूरॉन के डायग्राम को आप तैयार कर लेना और उसमें जो मैं नाम दे रखे हैं उनको भी आप तैयार कर लेना। कोई भी हमें दो से तीन नाम दे सकता है और ये हमारा एग्जाम में जरूर आएगा। आप यहाँ पर देख लें, न्यूरॉन वाला आपका आ भी चुका है। आप कमेंट कर कर जरूर बताना कि मैं यहाँ पर सही बोल रहा हूँ या नहीं बोल रहा, कोई झूठी बात तो मैं यहाँ पर आपको नहीं बता रहा। और ये जो इसके अथवा में क्वेश्चन आया था ये भी मैंने आपको उसमें बता रखा था, लेकिन न्यूरॉन वाला ज़्यादा आसान था, इसको आप कर कर आ भी चुके होंगे। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, इसमें भी हमें दो दे रखे हैं, का और खा, दोनों ही क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए थे, बोला था स्नेल के नियम को तैयार कर लेना, वही आपका आ चुका है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, इसका जो खा वाला क्वेश्चन है जिसमें हमसे पूछ रखा है, इसमें हमसे पूछ रखा है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के हमें यहाँ पर दो गुण बताने हैं, वही आपका यहाँ पर आ रखा है। वैसे तो मैंने इसका का वाला क्वेश्चन भी बताया था, लेकिन वो क्वेश्चन थोड़ा अलग था और इसमें थोड़ा अलग टाइप से पूछ रखा है, वरना ये भी क्वेश्चन हमारा आ जाता।
लेकिन ये जो इसका उन्नीसवां क्वेश्चन है ये मैंने आपको नहीं बताया था और ये आपका एग्जाम में आया हुआ है। मैं यहाँ पर आपको खुद ही बता रहा हूँ कि कौन सा क्वेश्चन मेरे बताया हुआ नहीं आया था। यह आपका क्वेश्चन नंबर 22, इसमें हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं, का और खा, और दोनों में हमें न्यूमेरिकल दे रखे हैं। बताए थे दोनों न्यूमेरिकल आपके आ सकते हैं। दो नंबर में बताया था ऊपर वाला, एक नंबर में बताया था नीचे वाला, दोनों ही क्वेश्चन आपके आ चुके हैं। ऐसे ये जो आपका क्वेश्चन नंबर 23 है, लास्ट में जो हमारा पार्ट टू है उस वीडियो के लास्ट में लास्ट क्वेश्चन हमारा यही था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि पारितंत्र वाले को आप तैयार कर लेना, ये आपका इस साल जरूर आएगा। आप यहाँ पर खुद देख लें, तीन नंबर में ये आपका आया हुआ है। और अथवा में भी हमें पारितंत्र से रिलेटेड ही क्वेश्चन दे रखा था। यहाँ पर आप खुद देख लें, जो मैंने बताया है वही आया है, उससे बाहर कुछ भी नहीं आया। यह आपका क्वेश्चन नंबर 24, इसमें जितनी भी हमसे समीकरण पूछ रखी हैं चारों की चारों समीकरण मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि ये आपकी आ सकती हैं और चारों की चारों सेम टू सेम वही रखी भी आई हैं। ऐसे ही जो इसके अथवे वाले क्वेश्चन में हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं वो भी मैंने आपको बता दिए थे और वही क्वेश्चन आए हैं। इसके अथवा वाले क्वेश्चन में आपको दिखा देता हूँ, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। भर्जन और निस्थापन वाला बताया था और ऐसे ही एस्टीकरण वाला भी बताया था, दोनों आपके आए हैं दो दो नंबर में। ऐसे ही जो आपका क्वेश्चन नंबर 25 है, इसमें हमें आईयूपीएसी नेमिंग करनी थी और नेमिंग वाले भी जो मैंने आपको बता रखे थे वही आपके आए हैं, उससे बाहर नहीं आए हैं। 25वें क्वेश्चन का मैं एक क्वेश्चन और दे रखा है, वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ, जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। मैंने यहाँ पर आपको ब्यूटेन और पेंटेन इनके जो संरचनात्मक समावयवी होते हैं ये मैंने आपको बता दिए थे। ऐसे ही 26वें क्वेश्चन में दोनों क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बता दिए थे, परागण और निषेचन वाला भी और प्रतिवर्ती क्रिया वाला भी। ऐसे ही जो इसका 27वां क्वेश्चन जिसमें हमसे पहले क्वेश्चन में पूछ रखा है स्वपोषी और विषमपोषी दोनों में अंतर आ चुका है, लेकिन जो इसका खा वाला था ये मेरे बताया हुआ नहीं आया है। और ये जो इसका 28वां क्वेश्चन है, बार बार मैं आपसे कह रहा था इस बार आपका पुष्प की अनुदैर्ध्य काट वाला डायग्राम आएगा आएगा आएगा, आप इसको तैयार कर लेना। और यहाँ पर भी आप देख लें कि आपका ये आ भी चुका है और वो भी 4 नंबर में। लेकिन अगर आप फिर भी इसको नहीं तैयार करके गए कोई बात नहीं, इसके अथवा में जो मैं बायो के चार क्वेश्चन दे रखे हैं ये चारों ही क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए थे और ये आपके वही क्वेश्चन आए हैं, ये शायद गा वाला नहीं था, बाकी तीनों क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए थे।
यहाँ पर आप खुद देखें कि क्वेश्चन भी और उस क्वेश्चन के अथवा वाले क्वेश्चन भी, सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पर रखे हुए हैं। पेपर तो मैंने पहले ही लीक कर दिया था, लेकिन आप सभी स्टूडेंट्स को मेरे ऊपर विश्वास नहीं था। और यहाँ पर ये भी देख लेना आप, अमीबा वाले का डायग्राम बोला था वो भी आ चुका है। और साथ में ये जो मैं उनतीसवां क्वेश्चन दे रखा है, यह हमारा फिजिक्स का न्यूमेरिकल है। इसके जैसे मैंने आपको दो न्यूमेरिकल करवाए थे, दो में से हमारा एक न्यूमेरिकल यहाँ पर आ भी चुका है और उम्मीद है आप इसको कर कर भी आ गए होंगे। अब इसके अथवा में भी हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं, वो ही मैं आपको दिखा देता हूँ। अथवा में ये जो मैं पहला क्वेश्चन दे रखा है, ये हमारा दो नंबर का है। और यहाँ पर आप देख ले, ये मैंने बताया था कि हमसे प्रतिबिंब बनाने के लिए पूछेगा, वहाँ पर हमें स्थिति दे दी जाएंगी। दोनों पॉइंट जो मैंने आपको बताए थे वही दे रखे हैं। इस क्वेश्चन का मुझे ध्यान नहीं, इसलिए मैं इसे काट देता हूँ। मुझे ध्यान नहीं आ रहा कि मैंने आपको ये बताया था या नहीं बताया था। और ये जो आपका तीसवा क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया था कि इस तरीके के न्यूमेरिकल आपके हर साल आते हैं और इस साल भी ये आपका जरूर आएगा। और यहाँ पर आप देख लें, ये आपका 2025 में आया हुआ भी है। तीनों पॉइंट ही निकालने थे हमें यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर जो मैं डायग्राम दे रखा है वो भी हमारा सेम ही आया था, बस यहाँ पर डिजिट चेंज थी। मैंने आपसे कहा था आप यहाँ पर सवाल के तरीकों को देख लेना, डिजिट चेंज होकर भी आ सकती है। तो यहाँ पर आप देख लें, परिपथ हमारे पास सेम बनकर आया था, लेकिन ये जो हमारे पास संख्याएं थी ये हमारी चेंज थी। तो ये आपका इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन था और यहाँ पर मैंने आपको जितने भी क्वेश्चंस बताए थे पहले ही, वही सारे क्वेश्चन आपके आए हुए हैं। अगर मैंने कुछ गलत बताया हो तो आप कमेंट कर कर बता देना, और आप ये भी कमेंट कर कर बताना कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो से ये पेपर आया है या नहीं आया। मैथ और एसएसटी इनके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो अपलोड हो जाएंगी, उनको आप जरूर देख करके जाना, वरना आप एग्जाम के बाद पछताएंगे। मैथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, एसएसटी की बहुत जल्दी आने वाली है। तो ये था उत्तराखंड बोर्ड Class 10th वालों का 2025 का science का पेपर, जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा चुका हूँ। और जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको बताए थे पहले ही, वही क्वेश्चन आपके सारे के सारे आए हुए हैं। अगर इनमें से आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना, और जो इसकी सोल्यूशन वीडियो होगी वो बहुत जल्दी ही आ जाएगी। और आप कमेंट कर कर ज़रूर बताना कि आज का पेपर आपका कैसा गया और कितने नंबर आपके आ सकते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी सब्जेक्ट के पेपर की एनालिसिस वीडियो को अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं कि आपका आज का पेपर कैसा गया और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें।